Radhe Radhe everyone, mypacificwall में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपको सूरज रोटा का डोरा कैसे बनाया जाता है और सूरज रोटा का व्रत कैसे किया जाता है, इसकी बहुत ही सरल विधि बताऊंगी। तो देखिए, सबसे पहले तो हम किसी पटड़े पर या थाली में स्वास्तिक बना लेंगे। स्वास्तिक का चिन्ह बहुत शुभ होता है, तो जब भी हम कोई पूजा करते हैं स्वास्तिक जरूर बनाते हैं। तो देखिए, इस तरह से आप स्वास्तिक बना लें। और सूरज रोटे का व्रत होली के बाद जो रविवार आता है उस दिन किया जाता है। आप जो होली के बाद का रविवार है उस दिन अगर ये ना भी कर पाए तो उससे अगले रविवार को कर सकते हैं, लेकिन गणगौर से पहले हमें ये व्रत करना होता है। तो देखिए, सूरज रोटा का डोरा बनाने के लिए कच्चा सूत लिया जाता है। तो आप इस तरह से या तो किसी की हेल्प से बना, बना लें ये डोरा, नहीं तो अपने लोटे में इस तरह से इस डोरे को लपेटते हुए हमें आठ तार लेने हैं। तो देखिए, दो हो गए हैं, एक इधर और एक इधर। इसके बाद हम इसको इस तरह से लपेटना शुरू कर देंगे। तो देखिए, अभी हमारे चार तार हो गए हैं, दो तार इधर और दो तार इधर। इसी तरह से हम इसको लपेटते हुए इसका एक डोरा बना लेंगे। फ्रेंड्स, इस दिन भगवान सूर्य की पूजा की जाती है और भगवान सूर्य के लिए व्रत किया जाता है। ये व्रत भगवान सूरज को समर्पित होता है, इसीलिए इस दिन डोरा भी बनाया जाता है। तो देखिए, ये व्रत कुंवारी लड़कियां भी करती हैं और शादीशुदा महिलाएं भी करती हैं। पीहर का सुख पाने के लिए ये व्रत किया जाता है, यानी हमारे मायके में सब सकुशल रहें, वहां पर धन संपत्ति सुख समृद्धि बनी रहे, इसके लिए ये व्रत किया जाता है। तो इस तरह से हमने आठ तार ले लिए हैं। अब देखिए, हम इसमें आठ गांठें लगा लेंगे। तो इस तरह से देखिए, मैंने एक गांठ लगा ली है। और आप डोरा पहले ही थोड़ा बड़ा ले लें, ताकि जब आप गांठ लगाएंगे ना तो ये डोरा छोटा ना पड़े, इसलिए पहले ही हम डोरा बड़ा ले लेंगे। तो देखिए, इस तरह से हम आठ गांठ लगाकर डोरा तैयार करेंगे। फ्रेंड्स, सूरज रोटा का जब व्रत किया जाता है तो एक समय भोजन करना होता है और इसमें मीठा ही भोजन करना होता है, यानी कि नमक बिल्कुल नहीं खाया जाता है। और भोजन करने के लिए भी क्या होता है, जब सूरज रोटा का व्रत किया जाता है तो एक रोट बनाया जाता है, यानी एक रोटी बनाई जाती है और उसके अंदर एक छेद कर दिया जाता है। उस छेद में से सूर्य भगवान को देखकर अर्घ दिया जाता है। तो जो कहानी का वीडियो आएगा उसमें मैं आपको अर्घ देने की पूरी विधि बता दूंगी। उस छेद में से अर्घ दिया जाता है और देखिए, वो रोटा आपको वही खाना होता है व्रती को, तो उसमें से ना तो बचाना होता है और ना ही और लेना होता है। तो जिस हिसाब से आप खा सकते हैं उसी हिसाब से छोटा या बड़ा आप रोटी बना सकते हैं। तो देखिए, ये हमारी आठ गांठें लग गई हैं और साथ ही मैंने आपको बता भी दिया है कि व्रत कैसे किया जाएगा। अब हम देखिए इसको ना, जो डोरा है इसको हल्दी में रंग लेंगे। तो यहाँ पर हल्दी का मैंने पेस्ट बना लिया था, तो आप उस पेस्ट में इसको रंग लें। तो देखिए, थोड़ा सा ये मैं इसमें थोड़ा पानी डाल लूंगी और इसके बाद इसको रंग लेंगे। तो इस तरह से हमारा डोरा तैयार हो जाएगा। ये डोरा बनाने के बाद देखिए, थोड़ा सा हम इसको जो एक्स्ट्रा हल्दी है ये निकाल देंगे ताकि ये थोड़ा जल्दी से सूख जाए। बहुत जल्दी सूख जाती है हल्दी, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो इसको बना के मैं एक बार थाली में ही रख दूंगी। तो देखिए यहाँ पर जितनी भी एक्स्ट्रा हल्दी है वो सारी मैंने निकाल दी है। अब हम इसको रख देंगे। और देखिए जिस जगह पर आप गणगौर की पूजा करते हैं उस जगह पर आप सूरज रोटा की कहानी सुने। हाथ में हमें आठ दाने लेने हैं गेहूं के। तो यहाँ पर देखिए गिनकर आठ दाने आपको गेहूं के ले लेने हैं, कम या ज़्यादा नहीं होने चाहिए। तो यहाँ पर हम आठ दाने गेहूं के लेंगे। साथ में ही हम अपने हाथ पर ये जो डोरा है ये रखेंगे। कुछ लोग जो स्वास्तिक बनाया है इसके ऊपर भी डोरा रख देते हैं, तो आप या तो स्वास्तिक के ऊपर डोरा रख दीजिए या तो आप हाथ में भी डोरा ले सकते हैं। और इस तरह से हम कहानी सुन लेंगे। कहानी सुनने के बाद हम सूर्य देवता को अर्घ देंगे। तो देखिए हाथ में इस तरह से दाने और ये डोरा दोनों लेकर हम सूर्य देवता को ऊपर अर्घ देकर आएंगे। छत पर या आंगन में जहां से भी आपको सूर्य देवता दिख रहे हैं वहां से ये अर्घ दिया जाता है। और देखिए ये रोटा है जो मैंने आपको बताया था कि इस तरह का रोटा बनाया जाता है। तो इस तरह का आपको रोटा बनाना है। और जब आप अर्घ देंगे ना तो इस जो ये हॉल है बीच में जो छेद है इसमें से सूर्य को देखते हुए हमें अर्घ देना होता है इस तरह से। और जब हम अर्घ देते हैं तो एक हाथ में तो रोटा ले लेते हैं, रोटे के छेद से सूर्य भगवान को देखते हैं, दूसरे हाथ में हम डोरा और ये आठ दाने जो गेहूं के हैं ये ले लेते हैं। और कोई दूसरी महिला या दूसरी लड़की पानी डालती है और पूछती है कि सूरज दिखो, तो हम कहते हैं कि दिखो सो ही टूटो। उसके बाद फिर कहेगी सूरज सूरज दिखो, तो हम कहेंगे दिखो सो ही टूटो, यानी व्रती कहेगी दिखो सो ही टूटो। इस तरह सात बार कहना है। और इस तरह अर्घ देने के बाद देखिए जो डोरा है वो वहीं पर आप किसी पेड़ के पास रख के आ जाएं या तो किसी ऊंचाई पर रख दें ताकि वो किसी के पैरों में ना आए। इस तरह से हमें अर्घ देकर नीचे आ जाना है, यानी घर आ जाना है। और उसके बाद देखिए हमें जो व्रती है वो जब खाना खाएगी तो जैसा कि मैंने आपको बताया ये रोटा ही खाना है, नमक बिल्कुल नहीं खाना है। ये रोटा जो बनेगा वो बगैर नमक का बनेगा। तो फ्रेंड्स इस तरह से सूरज रोटा का डोरा बनाया जाता है और सूरज रोटा का व्रत किया जाता है। सूरज रोटा की कहानी का वीडियो आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगा, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप वहां से एक बार कहानी भी जरूर सुने। और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। राधे राधे।